बहुत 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 इंपॉर्टेंट अपडेट आई है GGSIPU university की तरफ से। ये अपडेट मिस करने वाली नहीं है, बिल्कुल एंड तक वीडियो को देखिएगा क्योंकि सिर्फ ये नोटिस एक्सप्लेन नहीं करूँगी मैं, साथ साथ ये भी बताऊँगी जो common mistake that students have been doing so that you avoid those mistakes after watching this video और आपका सक्सेसफुल एडमिशन हो जाए। तो ये वीडियो बिल्कुल मिस मत कीजिएगा, सारी डिटेल्स आपको मिलने वाली हैं, बहुत इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, सब कुछ इसमें यहाँ पे आपको मिलेगा। जिन कोर्सेज़ का यहाँ पे नाम है वो तो इन वीडियो को देखें ही, और जिसका यहाँ पर नाम नहीं भी है वो भी इसे देखें क्योंकि उनके लिए अलग से वीडियो भी आएगी। But this video will tell you everything about how to submit the forty K part academic fees and round one का आपका जब आ जाएगा रिजल्ट तो आपको क्या-क्या स्टेप्स लेने हैं। तो जिनका अभी नहीं भी आने वाला है इन कोर्सेज़ के अलावा जो कोर्सेज़ हैं वो भी इस वीडियो को देख लें so that you get alert before. तो स्टार्ट करते हैं नोटिस को। ये प्रोग्राम्स आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, आप यहाँ पर स्टार्टिंग से देखते चलिए। अपना प्रोग्राम यहाँ पर आप देख लीजिए, बहुत सारे लिस्ट है प्रोग्राम्स की। तो master of arts, B English, master of science, B S C nursing, ये सारे आपके 19 प्रोग्राम्स की लिस्ट है। तो होपफुली आपको अपना यहाँ पे मिल गया होगा। अगर नहीं मिला है तो नेक्स्ट वाली वीडियो भी आपको देखनी है, ये तो देखनी है because आपको यहाँ पर अपडेट मिलने वाली है कि जो जब आपका ये प्रोसेस स्टार्ट होगा तब आपको कैसे करना है। Okay, so watch this video. उसके बाद ये बता रही है कि यूनिवर्सिटी की CHOICE FILLING आपकी स्टार्ट हो चुकी है। ये कोर्सेज जो यहाँ पे मेंशन्ड है सिर्फ उन्हीं के लिए। Candidates whose name appeared in common merit list rank 2022 and also appear in CLAT PG for admission in LLM and enrolled for centralized online counseling process and paid counseling fee of rupees 1000. Their schedule is started filling of choices from 29th 6 p.m. which is till 2nd 11:59 p.m. और ये याद रखिएगा कि ये एक्सटेंड नहीं होने वाला है क्योंकि यूनिवर्सिटी इसके बाद बता रही है कि आपका जो रिज़ल्ट है वो भी थर्ड को आ जाएगा, तो फिर इसके बाद चांसेस नहीं है कि ये दोबारा एक्सटेंड किया जाए। तो जल्दी से जाके अपनी CHOICE FILLING कर दीजिए। CHOICE FILLING कैसे करनी है, क्या उसमें बातें ध्यान रखनी है, CHOICE FILLING क्या होती है और CHOICE LOCKING क्या होती है, दोनों में डिफरेंस है और दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उसमें क्या-क्या बातें आपको ध्यान रखनी है, कैसे आपको CHOICE LOCKING करनी है, because locking is important. कई लोग CHOICE FILLING करके छोड़ देते हैं तो एडमिशन वहाँ पे कैंसिल हो जाता है। तो आप CHOICE FILLING और CHOICE LOCKING दोनों की वीडियो चैनल पर जाकर देखिए और अच्छे से उसको समझिए कि आपको दोनों चीज़ें कैसे करनी है, because this is important. जब पहले CHOICE FILLINGS और CHOICE LOCKING start हुई थी मैंने तभी ये वीडियो बना दी थी, तो थोड़ा सा आप पीछे जाएंगे आपको मिल जाएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं उसका लिंक डाल रही हूँ ताकि आपको ज़्यादा परेशानी ना हो। आप दोनों वीडियोस देख लीजिए, CHOICE FILLING की भी, CHOICE LOCKING की भी।
कि वो कैसे कैसे करनी है। तो ये आपकी डेट्स हैं, 29 से स्टार्ट हो रही है और सेकेंड तक आपकी ये चलेगी। जो लोग अपना जो मेरिट लिस्ट आई थी, रिजल्ट की लिस्ट आई थी, उसमें आपका नाम, आपकी रैंक सब मेंशन है, उनके लिए ही वैलिड है। उसके बाद आपने काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन करी थी, थाउजेंड रुपीज़ पे करे थे, वही लोग CHOICE FILLING कर सकते हैं, उनके अलावा नहीं कर सकते हैं। तो ये उन्हीं लोगों के लिए है। Declaration of result of round 1 on third and fourth. तो आपका जो इसके CHOICE FILLING करने के बाद आपका राउंड 1 काउंसलिंग, अभी तक जो हो रहा था काउंसलिंग की रजिस्ट्रेशन हो रही थी, काउंसलिंग स्टार्ट नहीं हुई थी। Counselling is different and counselling की रजिस्ट्रेशन इज़ डिफरेंट। आपने जो थाउजेंड रुपीज़ पे करे थे वो काउंसलिंग के लिए रजिस्टर किया था। काउंसलिंग अभी स्टार्ट होगी, 3 राउंड में होती है, उसके बाद 2 अलग राउंड आते हैं। तो फर्स्ट राउंड जो है उसका जो डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट है थर्ड अगस्त एंड फोर्थ अगस्त, दोनों दिन आपका रिजल्ट आ जाएगा। आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है वो आपका शो हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आप लॉगिन करेंगे, अपना आईडी और पासवर्ड जिससे आपने काउंसलिंग में रजिस्टर कराया था वो डालेंगे। Online activities to be followed after declaration of round 1 result. तो आपको क्या क्या करना है, सबमिट विलिंगनेस। विलिंगनेस क्या होती है, आपकी मर्जी होती है। फ्रीज और float of allotted seat after round of counselling. तो इसका मतलब क्या है कि आपको अपनी सीट फ्रीज करनी है या फ्लोट करनी है। दो चीज़ें होती हैं, सीट फ्रीजिंग और सीट फ्लोटिंग। सीट फ्रीजिंग क्या होती है, सीट फ्रीजिंग ये होती है कि आपको अपना कॉलेज जो है वो बिल्कुल आपका फेवरेट वाला, आपकी पसंद का मिल गया, आप उससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहते हैं, तो just freeze your seat and pay forty thousand rupees. ये फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ जो है आपका पार्ट अकेडमिक फ़ी है, ये एक्स्ट्रा नहीं है, जो आपकी टोटल फ़ी होती है उसी का ये पार्ट है। तो आप जब बाद में फ़ी देंगे, जैसे कि आपकी 1 लाख फ़ी है कोर्स की इस ईयर की, तो 40,000 उसी में से डिडक्ट हो जाएगा और आपको बाद में 60,000 ही पे करना होगा। तो आप 40,000 पे करके अपना एडमिशन कंफर्म कर लेंगे। दूसरा ऑप्शन आपके पास आता है फ्लोट योर सीट। अगर आपको लगता है कि जो मेरे को कॉलेज मिला है ठीक ठीक है, लेकिन, अ, मुझे इससे बेटर मिलना चाहिए और मुझे, अ, एक बार ट्राई करना है कि शायद मुझे बेटर कॉलेज मिल जाए, तो आप क्या करेंगे, फ्लोट कर देंगे सीट को। लेकिन, लेकिन, लेकिन ध्यान रखें इस बात का, 40,000 रुपीज़ आपको तब भी पे करने होंगे। अलॉट हुआ है कोई कॉलेज तो 40,000 पे करना इज़ कंपलसरी, अदरवाइज़ आपका एडमिशन वहीं पे कैंसिल हो जाएगा, आप सेकेंड राउंड में जाने का आपको चांस नहीं मिलेगा। फ्रीज़ करना है, कॉलेज पसंद है तब तो 40,000 देने ही है, लेकिन कॉलेज पसंद नहीं है, आपको नेक्स्ट राउंड में जाके ट्राई करना है तो आप फ्लोट करेंगे, तब भी आप 40,000 रुपीज़ देंगे। अब कई स्टूडेंट्स ये पूछते हैं कि जैसे हमें सपोज़ कि हमें एम एस आई टी अलॉट हुआ है बट हमें एस सी आर टी चाहिए, तो क्या हम फ्लोट कर दें, कहीं ये रिस्क तो नहीं है कि हमारे हाथ में जो आया है कॉलेज वो भी निकल जाए? तो नहीं, इसका रिस्क नहीं होता है।
आप कॉलेज को फ्लोट कर दें, नेक्स्ट राउंड में जाके ट्राई करें, नहीं मिलता है आप थर्ड राउंड में जाके ट्राई करें, तब भी नहीं मिलता है तो के बच्चे तो ये हो गए जिनको कॉलेज अलॉट हुआ था, उन्होंने या तो सीट फ्रीज़ करी या सीट फ्लोट करी, फोर्टी थाउजेंड दोनों केसेस में उनको पे करना है। अब सेकेंड टाइप के बच्चे वो आते हैं जिनको कॉलेज अलॉट अभी फर्स्ट राउंड में नहीं होता है, तो उन लोगों को कुछ नहीं करना है, फोर्टी थाउजेंड पे नहीं करने हैं, कहीं कुछ नहीं करना है, आप ऑटोमेटिकली सेकेंड राउंड के लिए ट्रांसफ़र हो जाएंगे। मतलब कि अगर आपने काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन फ़ी पे करी थी थाउजेंड रुपीज़ और आपको फर्स्ट राउंड में कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है अपनी रैंक के हिसाब से, तो सेकेंड राउंड में आप ऑटोमेटिकली एलिजिबल हो जाएंगे। सेकेंड राउंड में कोई आपको कॉलेज अलॉट होता है तो वहाँ पे आपको शो हो जाएगा। ठीक है, तो ये दो टाइप के आपके कवर हो गए, कॉलेज अलॉट होता है उसका केस और नहीं होता है तो उसका केस। फोर्टी थाउजेंड आपको पे करने हैं एंड, uh, अगर आप वो पे नहीं करते तो आपको जो सीट अलॉट हुई थी वो आपकी वैलिड नहीं मानी जाएगी। तो सीट फ्रीजिंग और फ्लोटिंग का टाइम आपका एट अगस्त तक है, फोर्टी थाउजेंड पे करने का टाइम आपका एट अगस्त तक है, इलेवन फिफ्टी पी एम तक है, ये आप ध्यान रखिएगा। और after declaration of result one आप क्या क्या करेंगे, आप प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर, आपको अलॉटमेंट लेटर आएगा कि इस कॉलेज में आप अलॉटेड हैं, वो आप डाउनलोड कर लेंगे। आपने जो अकेडमिक फ़ी फोर्टी थाउजेंड पे करी होगी उसका प्रूफ आप डाउनलोड कर लेंगे, जो कि आपको वहीं पे लॉगिन करके अवेलेबल हो जाएगा जैसे ये स्टार्ट होता है। I will show that procedure also. अगर आपको विड्रॉ करना है एडमिशन, आपने सीट फ्रीज कर ली बट आपको लगता है कि नहीं मुझे ये अब, अ, कहीं और मेरे किसी और यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल रहा है, आपका कोई माइंड चेंज हो जाता है किसी वजह से, तो आप विड्रॉ भी कर सकते हैं। तो उस टाइम आपको फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ वापस आपके मिल जाएंगे। जनरल इंस्ट्रक्शन ये है कि कैंडिडेट को एश्योर करना है कि अपना मिनिमल, मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उस कोर्स के लिए क्या है। ऐसा नहीं है कि आपने फ़ी पे कर दी और उस कोर्स में एडमिशन ले लिया और यूनिवर्सिटी के क्राइटेरिया के हिसाब से आप उसमें एलिजिबल नहीं थे तो आपको एडमिशन मिल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप एलिजिबल होंगे तभी आपको एडमिशन मिलेगा, अदरवाइज़ आपकी फ़ीस भी जाएगी और आपको एडमिशन भी नहीं मिलेगा। लास्ट मिनट रश अवॉइड करने के लिए जल्द से जल्द आप चॉइस फिलिंग कर लीजिएगा, जल्द से जल्द आप फ़ी पे कर दीजिएगा। चॉइस फिलिंग कंपलसरी है, ये पूरा नोटिस मैं आपको पहले बता चुकी हूँ चॉइस फिलिंग वाले, अ, अपनी वीडियो में, तो ये आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, अ, कि आप मैक्सिमम नंबर ऑफ़ कॉलेजेस भरना आपको, अ, सजेस्ट किया जाता है। चाहे आपको एडमिशन किसी टॉप कॉलेज में ही लेना है तब भी आपको सजेस्ट करते हैं कि आप सारे कॉलेजेस लिस्ट में फिल कर दें अपनी प्रेफरेंस और लोकेशन के according. Result allocation of seats in every round जो है after choice filling period is over, सारी choices preferences filled by the candidate will be considered for online allotment of seat. आपकी चॉइस फिलिंग के अकॉर्डिंग ही आपकी सीट जो है अलॉट होगी। अपना रिजल्ट आप चेक कर सकते हैं लॉगिन कर कर, और अपना प्रोविजनल अलॉटमेंट आप डाउनलोड कर लेंगे। अलॉटमेंट ऑफ सीट के बाद candidate will have to pay forty thousand rupees आप पे कर देंगे। रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है ऑनलाइन काउंसलिंग की।
एंड ये जो आपका फ्रीज और फ्लोट का है, यहाँ पे प्रोसीजर यहाँ पे दोबारा एक्सप्लेन किया गया है कि आपका सेटिस्फाइड है तो वहाँ आप फ्रीज़ कर सकते हैं सीट, और आपको अपग्रेड करना है कॉलेज तो आप फ्लोट कर सकते हैं। जो कि फ्लोट ऑप्शन में पार्टिसिपेट करेंगे वो नेक्स्ट राउंड में एलिजिबल हो जाएंगे, जो फ्रीज कर देंगे उनका नेक्स्ट राउंड में एलिजिबल नहीं होगा। हर his or her allotted seat will get retained if the candidate is not able to get higher choice. अगर आपका नेक्स्ट राउंड में उससे बेटर कॉलेज नहीं मिलता है तो जो आपको पहले कॉलेज मिला था वो आपका रिटेन रहेगा, मतलब आपके पास रहेगा, वो कहीं जाएगा नहीं। विड्रॉवल का भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि आपका माइंड चेंज होता है तो आप विड्रॉ कर सकते हैं, और तीन कट ऑफ तक आपके पास ऑप्शन होता है अपना विड्रॉल लेने की, तब तक आपको फोर्टी थाउजेंड वापस मिल जाते हैं fifteen within fifteen days of paying. और उसके बाद यूनिवर्सिटीज़ का क्राइटेरिया निकालेगी कि कितने दिन के बाद आपको पैसे वापस मिलने का है, कितने दिन बाद हंड्रेड परसेंट वापस होगा, कितने दिन बाद सेवेंटी फाइव परसेंट, कितने दिन बाद ट्वेंटी फाइव परसेंट और कितने दिन के बाद आप एलिजिबल नहीं होंगे विड्रॉल के लिए। तो ये क्राइटेरिया पूरा आएगा। मोस्टली फिफ्टीन डेज़ का आपको टाइम मिलता है, उसके बाद आपको टाइम नहीं मिलता है। फिर आपके ये फोर्टी थाउजेंड आप चाहे एडमिशन ले या नहीं ले, आपको यूनिवर्सिटी वापस नहीं करती है। तो this is all for this video. बाकी जिन कोर्सेज़ का यहाँ पे कवर नहीं हुआ है उनको सेकंड वीडियो भी देखना कंपलसरी है। ये आपने देख लिया है ताकि आपका जब चॉइस फिलिंग और राउंड का COUNSELLING ROUND स्टार्ट होंगे तब आपको भी ये पॉइंट्स याद रहें। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, बहुत सारी अपडेट आने वाली है यूनिवर्सिटी की तरफ से, बहुत सारा एडमिशन का प्रोसेस क्रिटिकल होता है, तो आपको कोई भी स्टेप पर आपको दिक्कत ना आए और आप सारे मिस्टेक्स जो हैं अवॉइड करते हुए सक्सेसफुल एडमिशन अपना गेन कर लें। तो this is my aim so that you get successful admission in your desired college. Thank you so much for watching and do subscribe. कोई और आपके फ्रेंड्स जो हैं जो इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं उनको भी आप प्लीज़ ये वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि उनके भी मिस्टेक्स ना हो। Sharing is caring. So thank you so much and do like it if you find it useful. Thank you for watching. I hope you have a great day.